मैं Narendra Sharma mass quality solution में आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके सामने एक इंपॉर्टेंट टॉपिक SOP को लेके आया हूँ और अगर आप इंडस्ट्री में काम करते हैं उसका जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखते हैं मैंने इसमें कौन कौन सा टॉपिक कवर किया है, जैसे कि SOP kya hai, SOP की ज़रूरत क्यों है, SOP कौन बनाता है, SOP बनाने का PROCESS क्या है, SOP kitne prakar ki hoti hai, SOP को और कितने नामों से जाना जाता है, SOP को कहाँ DISPLAY करना चाहिए। और मेरा आप सबसे फ़ायदा है, वीडियो देखने के बाद डेफिनेटली आपको अच्छी लगेगी। अच्छी लगने के बाद वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि कोई भी वीडियो MARVELOUS QUALITY SOLUTION पर अपलोड होने के बाद इसकी जानकारी आपको मिल सके। इस लिंक को मैक्सिमम लोगों तक पहुँचा ताकि इसकी जानकारी उनको भी मिल सके। और भविष्य में बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूँ, जैसे कि टेन टेन प्लस टू का मैथ हो गया, गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन हो गई। और आपके लाइक कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो मेरे चैनल के साथ बने रहिए। तो ये स्टार्ट करते हैं। आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP का मीनिंग क्या है। तो SOP का मीनिंग है स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर। मीन्स क्या है, किसी भी काम करने का क्या है स्टैंडर्ड तरीका है। ये कह सकते हैं कि एक written step by step instruction है या इंफॉर्मेशन है जो ये दर्शाती है कि किसी भी काम को, किसी भी एक्टिविटी को परफॉर्म हम कैसे कर सकते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या याद रखनी है, इसमें जो एक अच्छी डिफाइंड SOP होती है उसके द्वारा हम एम्प्लॉय को आसानी से ट्रेन कर सकते हैं। और 94% आदमी का मानना ये है कि जो कंपनी एम्प्लॉय की लर्निंग में फोकस करती है तो लंबे समय तक वे स्टे करते हैं। आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP की ज़रूरत क्यों है। परफॉर्मेंस में समानता आने के लिए, टाइम सेविंग करने के लिए, प्रोडक्ट क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए और मेंटेन करने के लिए, प्रोडक्शन स्पीड को बढ़ाने के लिए और कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करने के लिए SOP की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP को किसको लिखना चाहिए या कौन लिख सकता है इसको। जो आदमी जॉब पे काम कर रहा है उसको लिखना चाहिए, या जो उसको लीड कर रहा है या ट्रेन कर रहा है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। और जो अदर मेंबर्स होते हैं वो सिर्फ क्या करते हैं, SOP लिखने में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं या इसको इम्प्रूवमेंट को बता सकते हैं, और उसका जो रेस्पॉन्सिबल पर्सन है वो सिर्फ एक ही पर्सन होना चाहिए। आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP लिखने का PROCESS क्या है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जो PROCESS है उसकी लिस्ट को क्रिएट करेंगे, उसके बाद जो ऑडियंस है उसको आइडेंटिफाई करेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करेंगे, उसके बाद SOP के फॉर्मेट को चूज करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, SOP को लिखेंगे।
आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP kitne prakar ki hoti hai। बेसिकली SOP तीन प्रकार की होती है। पहले स्टेप बाय स्टेप हो गई। ये SOP रूटीन प्रोसीजर के लिए फॉलो की जाती है। ये शॉर्ट होती है और इजी टू फॉलो होती है। सेकंड हो गया हमारे हायरार्किकल SOP हो गया। ये जो SOP है उन प्रोसीजर के लिए फॉलो की जाती है जो कॉम्प्लेक्स होते हैं और जिसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ती है। थर्ड क्या हो गया हमारी फ्लो चार्ट SOP हो गई। ये SOP उन प्रोसीजर के लिए फॉलो की जाती है जहाँ पे आउटकम जो होते हैं बहुत सारे होते हैं और जो रिजल्ट होता है वो हमेशा प्रेडिक्टेबल नहीं होता है, तो उसके लिए बहुत बेस्ट चॉइस होती है। आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP को और किस नाम से जाना जाता है। SOP को Work instruction के नाम से भी जाना जाता है, सेफ स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के नाम से भी जाना जाता है, प्रोसेस कंट्रोल स्टैंडर्ड के नाम से भी जाना जाता है, स्टैंडर्ड वर्कशीट के नाम से भी जाना जाता है, बट कॉमनली SOP और WI के नाम से ही जाना जाता है। आइए फ्रेंड जानते हैं कि SOP का पर्पज़ क्या है। बेसिकली SOP का उद्देश्य ये है कि जो ऑपरेशंस हो रहे हैं वह हमेशा करेक्टली फॉलो होते रहें और सेम मैनर में रहें, जिससे कि जो आउटपुट मिलेगी वो क्या रहेगी, हमेशा कंसिस्टेंट रहेगी या एक जैसी रहेगी। ये जानते हैं कि प्लांट में इसको कहाँ DISPLAY करना चाहिए। SOP को जहाँ पे वर्क हो रहा है वहाँ पे उसको DISPLAY करना चाहिए। आइए friend step by step SOP के एग्जाम्पल को समझते हैं। इसको मैंने सिक्स पार्ट में डिवाइड किया है। तो आइए देखते हैं कि पहले पार्ट में क्या लेते हैं। इसमें इसमें SOP का नेम रहेगा, फॉर्मेट नंबर रहेगा, रिवीजन नंबर रहेगा और रिवीजन डेट रहेगी। पार्ट नेम रहेगा, पार्ट नंबर रहेगा और जो PROCESS करना है उसका नेम रहेगा। जैसे कि हम इसमें वेल्डिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या रहेगा, वेल्डिंग रहेगा। सेकंड में क्या रहेगा, जितने भी पिक्चर्स होते हैं, फोटो होते हैं सीक्वेंस वाइज इस PROCESS में, उन सब की डिटेल रहेगी। और थर्ड में क्या रहेगा, PROCESS स्टेप रहेंगे। फोर्थ में क्या रहेगा, जितने भी स्टेप्स हैं इन सब का डिटेल एक्सप्लेनेशन रहेगा। नंबर फाइव पे क्या रहेगा, ऑपरेशन का नेम रहेगा, उसके पैरामीटर्स रहेंगे। जैसे कि यहाँ पे वेल्डिंग है तो वेल्डिंग में कितने करंट चाहिए, कितना वोल्टेज चाहिए, वायर कितने की होनी चाहिए, गैस फ्लो कितना होना चाहिए। नंबर छः पे क्या होगा, इसमें नोट्स होगा। जैसे कि यहाँ पे वेल्डिंग का PROCESS है तो क्या लिखेंगे यहाँ पे कि पहले क्या करना है, वेल्डिंग के पैरामीटर को सेट करना है। उसके बाद वेल्डिंग कर ये ध्यान रखना है हमको कि वेल्डिंग कहीं छुट्टी ना हो, वेल्डिंग ख़राब ना हो। और वेल्डिंग करने के बाद पार्ट को चेक करके ही नेक्स्ट स्टेशन पे इसको भेजें। Thanks for everyone watching this video. और मेरे सभी व्यूअर्स से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए। और कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कीजिए, कोई भी क्वेरी क्वेश्चन हो उसको पुट कीजिए ताकि मैं उसका आंसर दे सकूं।
और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी नई वीडियो के मैंने लिंक शेयर किए हैं तो कृपया उनको भी वॉच कीजिए और अपने फ्रेंड सर्किल को उसको शेयर कीजिए ताकि उनको भी उनकी जानकारी मिल सके, उनकी नॉलेज बढ़ सके। और आपके लाइक और कमेंट से ही मुझे मोटिवेशन मिलता है। और मेरे चैनल में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए क्योंकि फ्यूचर में बहुत अच्छी अच्छी वीडियो लेके आने वाला हूं मैं। और थैंक्स वंस अगेन।